निकाय चुनाव के पहले चरण में 4 मई को लखनऊ में भी मतदान होना है। मतदान को लेकर क्या कुछ व्यवस्थाएं हुई हैं वो हम जानने के लिए जिला निर्वाचन अधिकारी सूर्यपाल गंगवार के साथ हैं, उनसे हम बात करते हैं। सर, क्या कुछ तैयारी है, कल मतदान होना है?
lucknow में 4 मई को सुबह 7 बजे से शाम को 6 बजे तक वोट डाले जाएंगे। मेयर और पार्षद पदों के ईवीएम के माध्यम से वोट डाले जाएंगे, जिसमें 2515 नगर निगम के बूथ हैं, उसमें 30 लाख से ज़्यादा मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। इसमें लगभग 5000 से ज़्यादा ईवीएम्स का उपयोग हो रहा है और आ, हर बूथ पर दो ईवीएम्स भेजी जा रही हैं, जिसमें एक में पार्षद पद के लिए और एक में मेयर पद के लिए मतदान होना है। लगभग साढ़े बारह हज़ार लोग अभी यहाँ से मतदान कार्मिक के रूप में आ, सभी बूथों पर जा रहे हैं। यहाँ पार्टियों की रवानगी हो रही है, अभी अटेंडेंस हो चुकी है, लोग अपनी ईवीएम्स ले रहे हैं और जो इलेक्शन मटेरियल मिला है उसको चेक कर रहे हैं।
सर, पिंक बूथ और आदर्श बूथ बनाए जाते हैं, उसकी संख्या कितनी?
हर जोन में कुछ पिंक बूथ बनाए गए हैं और कुछ आदर्श बूथ भी बनाए गए हैं, जिससे कि लोगों को प्रोत्साहित किया जा सके। मैं यहाँ के सभी मतदाताओं से ये अपील करना चाहता हूँ कि लोकतंत्र की शक्ति आपका वोट है, ये आपका अधिकार भी है और कर्तव्य भी। तो आपको अपने विवेक से बिना किसी प्रभाव या दबाव के और स्वेच्छा से आपको मतदान करना है। अपने निकट संबंधियों को भी मतदान करने के लिए प्रेरित करना है। प्रशासन निष्पक्ष और पारदर्शी तरीके से भयमुक्त वातावरण में चुनाव संपन्न कराने के लिए प्रतिबद्ध है। तो आप लोग बूथ पर जाइए, अपने मतदान का, अपने मताधिकार का प्रयोग करिए। हमने सार्वजनिक अवकाश भी चार तारीख को घोषित किया हुआ है, तो कहीं पर आ, कोई ऐसा व्यक्ति ना हो जो कि मतदान करना चाहे और उसको उसका अवसर ना मिले। इस इसके दृष्टिगत सार्वजनिक अवकाश है, इवन व्यापारिक प्रतिष्ठान भी बंद रहेंगे। तो आप लोगों से सबसे अनुरोध है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अपने बूथों पर जाके मतदान करें।
सुरक्षा को लेकर क्या कुछ इंतजाम किए गए?
सुरक्षा को लेकर व्यवस्थाएं पूरी हैं। हर मतदान केंद्र पर पर्याप्त संख्या में फोर्स तैनात की गई है। उसके अतिरिक्त भी जहां संवेदनशीलता ज़्यादा है वहां पर हमने स्टैटिक मजिस्ट्रेट्स और वीडियोग्राफी की भी व्यवस्था की है।
तो साफ है कि मतदान को लेकर तमाम जो तैयारियां हैं वो पूरी हो चुकी हैं। सुरक्षा के व्यापक इंतजाम होंगे, जितने भी मतदान केंद्र होंगे वहाँ पर बड़ी संख्या में सुरक्षा बल तैनात होंगे और साथ ही किसी प्रकार की मतदान कर्मियों को या मतदान करने वाले को दिक्कत न हो ये भी सुनिश्चित किया जा रहा है। और आज से ही जो पोलिंग पार्टियां हैं उनकी रवानगी शुरू हो गई। कैमरामैन सर्वजीत के साथ अवनीश कुमार, Bharat Express, lucknow.